हेलो स्टूडेंट्स, अगर आप भी IIT JAM 2022 को पार्टिसिपेट करने जा रहे हैं तो ये वीडियो आपके लिए काफ़ी इन्फॉर्मेटिव होने वाला है, क्योंकि आज मैं इस वीडियो में आपको बताने वाला हूं कि आपको category Certificate कैसे बनाने हैं। ज़्यादातर स्टूडेंट्स का सवाल ये होता है कि सर मुझे सेंट्रल लेवल का बनाना है या स्टेट लेवल का बनाना है, मुझे ऑफलाइन बनाना है या फिर मुझे ऑनलाइन बनाना है, मुझे कौन सी लैंग्वेज का फॉर्मेट में बनवाना है, इंग्लिश में बनाना है या फिर अपने जो स्टेट लेवल की लैंग्वेज होती है उसमें बनाना है। तो स्टूडेंट इन तमाम सवालों पे मैं डिटेल से डिस्कस करूंगा और आपको डेमो भी दिखाऊंगा कि आपको एसटी कैटेगरी के लिए कैसा बनाना होगा, एससी के लिए कौन सा बनाना होगा, ओबीसी EWS के लिए कौन सा बनाना होगा। और इसके साथ ही मैं ये भी बताने वाला हूँ कि जो स्टूडेंट्स जनरल कैटेगरी से रिजर्व कैटेगरी में आना चाहते हैं उनको क्या प्रोसेस करना होगा। तो ये आपको मैं लाइव डेमो आपको मैं दिखाने वाला हूँ स्टूडेंट्स से, और आपको ये भी बताऊंगा कि कौन से इंस्टीट्यूट में कौन से सर्टिफिकेट की ज़रूरत होती है। तो स्टूडेंट्स, चाहे आप आइजर में एडमिशन लो, चाहे आप आईआईटी में एडमिशन लो, चाहे आप एनआईटी में एडमिशन लो, या फिर किसी सेंट्रल फंडेड इंस्टीट्यूट जैसे आईआईईएसटी शिवपुर या स्लिट पंजाब या सेंट्रल यूनिवर्सिटी, किसी भी तरह के अगर इंस्टीट्यूट में अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं IIT JAM score के थ्रू, IIT JAM score के थ्रू कहीं भी अगर आप एडमिशन लेना चाहते हैं तो आपको सेंट्रल लेवल का कास्ट सर्टिफिकेट बनाना होगा। सभी स्टूडेंट ध्यान दें, अगर जेम स्कोर के थ्रू कहीं भी एडमिशन आप लेना चाहते हैं तो आपको सेंट्रल लेवल का ही सर्टिफिकेट बनाना होगा, स्टेट लेवल का आपका रिजेक्ट हो जाएगा, चाहे आप ओबीसी से हो, चाहे EWS से हो, चाहे एससी एसटी से हो। तो स्टूडेंट्स बात करें कि कौन सी लैंग्वेज में बनाना है, तो स्टूडेंट्स आपका फॉर्मेट जो भी सेंट्रल लेवल का फॉर्मेट बनेगा वो स्टूडेंट्स आपका इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा। ध्यान दीजिए, आपका जो भी फॉर्मेट होगा वो इंग्लिश लैंग्वेज में ही होगा। अब बहुत सारे स्टूडेंट का ये भी सवाल होता है कि सर नया बनाना है कि पुराने वाला चल जाएगा। तो एस सी एस टी के स्टूडेंट जो हैं, एस सी एस टी के स्टूडेंट हैं, उनका एक बार ही सर्टिफिकेट बनता है तो उनको टेंशन लेने की कोई ज़रूरत नहीं है, उनको जो पहले पुराना है वही चल जाएगा। लेकिन जो ओबीसी के स्टूडेंट हैं, जो ओबीसी के स्टूडेंट है या EWS के स्टूडेंट है, अगर वो आईआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, अगर वो आईआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं तो उनका जो category Certificate है वो सेशन दो हज़ार इक्कीस बाईस का होना चाहिए, सेशन दो हज़ार बाईस इक्कीस का होना चाहिए, यानी 30 मार्च 2021 के बाद का बना होना चाहिए। अगर जो स्टूडेंट्स सीसीएमएन काउंसलिंग के थ्रू, सीसीएमएन काउंसलिंग के थ्रू एनआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, जो स्टूडेंट एनआईटी में एडमिशन लेना चाहते हैं, उनका category Certificate जो है उनको नया बनाना पड़ेगा, क्योंकि उनका जो category Certificate है वो 30 मार्च 2022 के बाद का होना चाहिए, 30 मार्च 2022 के बाद का होना चाहिए। किसका? EWS या ओबीसी का। एससी एसटी का चाहे आईआईटी में एडमिशन लो चाहे एनआईटी में, उनको नया नहीं बनाना है। अगर आईआईटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको सेशन 2021-22 का चल जाएगा। अगर आप एनआईटी में एडमिशन लेना चाहते हो तो आपको सेशन 2021-22 का बनाना होगा। ये स्टूडेंट्स इंपॉर्टेंट बात थी। इसके साथ ही और भी किसी प्रकार का आपका डाउट है तो प्लीज़ कमेंट करके ज़रूर बताएं। साथ में ही आपको ये भी बता दूं कि अगर आपकी स्टेट में फैसिलिटी है ऑनलाइन बनाने की तो जहाँ तक हो सके आप ऑनलाइन ही बनवाइए category Certificate, ताकि आपको वेरिफिकेशन में किसी प्रकार की कोई प्रॉब्लम नहीं आए। अगर स्टूडेंट्स आप भी चैनल पे नए हैं तो प्लीज़ चैनल को सब्सक्राइब जरूर कर देना। बहुत बहुत धन्यवाद।